आपका स्वागत है हमारे channel terrace garden with adenium में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे ग्राफ्टिंग के बारे में कि ADENIUM Ki Grafting Kab Ker Sakte Hai, यानी किन किन महीनों में हम ADENIUM Ki Grafting कर सकते हैं और कब नहीं कर सकते हैं, और ग्राफ्टिंग के पहले हमें क्या सावधानी रखना चाहिए और ग्राफ्टिंग के बाद क्या केयर करना चाहिए ताकि हमारा प्लांट अच्छी ग्रोथ कर सके। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और आपको मेरी इन्फॉर्मेशन पसंद आती है तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वैसे तो हम ADENIUM Ki Grafting या यूँ कहें ADENIUM Ki Grafting का जो मेन टाइम होता है विंटर की डोरमेंसी के बाद जो ग्रोथ टाइम स्टार्ट होता है वही एडेनियम का मेन ग्राफ्टिंग टाइम होता है। और एडेनियम की ग्रोथ फरवरी एंड से शुरू होती है, या यह कहें तो कि फरवरी के लास्ट वीक से शुरू होती है। इसीलिए एडेनियम का मेन जो ग्राफ्टिंग टाइम होता है वो फरवरी एंड से या फरवरी लास्ट वीक से पूरे मार्च में हम ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। इस समय ग्राफ्ट किया हुआ प्लांट में ग्रोथ के लिए ज़्यादा से ज़्यादा समय मिलता है और वो मई तक उसमें एक बार फ्लावरिंग भी आ जाती है। और यदि हम बारिश के पहले मई एंड में या जून में, जून फर्स्ट वीक में हम उसकी हल्की सी कटिंग कर देंगे तो बारिश में वो बहुत अच्छी ग्रोथ ले लेता है और उसका कॉडेक्स भी जल्दी बड़ा होता है। इसके अलावा और कब कब हम ग्राफ्टिंग कर सकते हैं ये जानने के लिए आप पूरा वीडियो देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। वैसे तो हम फरवरी मार्च के अलावा अप्रैल, जून जुलाई, अगस्त और सितंबर में भी ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। लेकिन अप्रैल के बाद मई में बहुत ज़्यादा, यदि अप्रैल में भी गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, टेम्परेचर 35 डिग्री से ऊपर जा रहा है, इस समय ग्राफ्टिंग नहीं करनी है। मई में तो वैसे भी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है तो मई में हम ग्राफ्टिंग नहीं करते हैं। इसके बाद जून में हम ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। और यदि जुलाई, अगस्त, सितंबर में बारिश ना होने पर भी ग्राफ्टिंग की जा सकती है। बारिश के मौसम में ग्राफ्टिंग करने के बाद हमें अपने प्लांट को कहीं भी शेड वाली जगह पर रखना चाहिए और जिस प्लांट से हम ग्राफ्टिंग करने के लिए कटिंग ले रहे हैं उसके ऊपर भी या तो हमें पन्नी बांध देना चाहिए या उस प्लांट को भी पंद्रह दिन के लिए शेड में रखना चाहिए। वैसे तो यदि हम फरवरी एंड में और मार्च में ग्राफ्ट कर लेते हैं प्लांट को तो वो सबसे बेस्ट टाइम रहता है। इसके बाद सितंबर के बाद हमें ग्राफ्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि सेप अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी में यदि हम सितंबर के बाद ग्राफ्ट कर भी लेते हैं और हमारा प्लांट अक्टूबर, नवंबर में यदि ग्राफ्ट हमारी सक्सेस भी हो जाती है, लेकिन उसके बाद प्लांट हमारा डोरमेंसी में चला जाता है और प्लांट हमारा ग्रोथ नहीं करता। और इस समय करे हुए प्लांट या तो उसकी ग्राफ्टिंग बाद में ख़राब हो जाती है और कई बार तो हमारा पूरा प्लांट ही ख़राब हो जाता है। इसलिए हमें इस समय ग्राफ्ट नहीं करना चाहिए। ग्राफ्टिंग पे मैं वीडियो पहले डाल चुका हूँ और जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। और फरवरी मार्च में ग्राफ्ट करा हुआ प्लांट जिसकी हम बारिश के पहले एक बार लाइट प्रूनिंग कर सकते हैं और बारिश में वो बहुत अच्छी ग्रोथ ले लेता है। कटिंग करने से उसमें कई ब्रांचेज निकल जाती है और हमारा प्लांट अच्छा बुशी हो जाता है। अच्छा, ग्राफ्टिंग करने के पहले हमें कुछ सावधानी रखना चाहिए।
ग्राफ्टिंग करने के पहले दो दिन पहले से हमें प्लांट में पानी नहीं देना चाहिए और ग्राफ्टिंग करने के बाद भी तीन से चार दिन हमें पानी नहीं देना है। ग्राफ्टिंग करने के बाद हमें अपने प्लांट को पंद्रह दिनों के लिए कहीं ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर उसे सिर्फ मॉर्निंग की दो तीन घंटे की सनलाइट मिले। और यदि ज़्यादा पूरे दिन की अब सनलाइट में हम अपने प्लांट को रख देंगे तो जो हमारा ग्राफ्टिंग पोर्शन है वो ड्राई हो जाएगा। ग्राफ्ट करने के बाद जो हम, जो पोर्शन हम ग्राफ्ट कर रहे हैं उसे हमें पूरी तरह से ग्राफ्टिंग टेप से या पन्नी से कवर कर देना चाहिए ताकि उसमें मॉइस्चर बना रहे और हमारा जो ग्राफ्टिंग पोर्शन है वो ड्राई ना हो। हमें ऊपर का जो पॉली जो हमने कवर लगाया है या हमने जो ग्राफ्टिंग टेप है, हमें जब तक अपने प्लांट में अच्छे से ग्रोथ ना दिख जाए या उसमें दो तीन लीव्स ना निकल जाए, जब तक ना हमें ग्राफ्टिंग टेप खोलना है और ना जो कवर करा है पॉलीथीन से हमने ना उसे हटाना है। ग्राफ्ट करने के बाद हमें एक बात का और ध्यान रखना है कि ग्राफ्ट पोर्शन के नीचे से यदि कोई भी ग्रोथ दिखती है तो हमें उसे टाइम टू टाइम हटाते रहना है। ऐसा ना करने से जो ग्राफ्ट पोर्शन है हमारा उसकी ग्रोथ स्लो हो जाती है और जो नीचे से रूट स्टॉक से ग्रोथ होती है वो बहुत फास्ट होती है, इसलिए हमें उसे हटा देना चाहिए। अब ग्राफ्ट किए हुए प्लांट की फास्ट ग्रोथ के लिए हमें उसे रिपोर्ट कर देना चाहिए और हमें क्या सॉइल मिक्स रखना है और कैसे रिपोर्ट करना है, इसका सेपरेट वीडियो मैंने बनाया है, जिसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा।
इसी तरह आप अपने प्लांट को ग्राफ्ट करेंगे और टाइम का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो आपके एडेनियम के प्लांट भी अच्छी ग्रोथ लेंगे और उनका ग्राफ्ट कभी फेल नहीं होगा। और यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.